Dear friends, I am Professor Jitesh. ये वीडियो इंपॉर्टेंट होगा एमकॉम स्टूडेंट्स आइडल के, जिन्होंने भी आइडल में एडमिशन लिया है यूनिवर्सिटी ऑफ मुंबई, उनके लिए ये वीडियो इंपॉर्टेंट है because MCom के या एमए के स्टूडेंट्स को बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन है एग्ज़ाम्स को लेके कि हमारे एग्ज़ाम कैसे होने वाले, because आपका इंटरनल एक्सटर्नल बेसिस पे एग्ज़ाम होने वाला है। जैसे कि आपके सामने एक business ethics and corporate social responsibility का एक सब्जेक्ट है एमकॉम पार्ट वन में। एमकॉम पार्ट वन स्टूडेंट्स को इंटरनल और एक्सटर्नल का पेपर है और चार सब्जेक्ट है, ठीक है। वो सब्जेक्ट क्या आपने जब फॉर्म भरे रहेंगे उसके हिसाब से डिसाइड हुआ रहेगा, आपने किए रहेंगे। और सेकेंड ईयर स्टूडेंट्स के लिए होता है इंटरनल, एक सब्जेक्ट होगा जिसको प्रोजेक्ट वर्क बोला जाएगा। उसके ऊपर हम लोग एक सेपरेट वीडियो बनाएंगे, प्रोजेक्ट वर्क कैसे मिलने वाला है, ईच एंड एवरीथिंग आपको हमारे चैनल पे अपडेट मिलते जाएगी। बस आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है। अगर और इन्फॉर्मेशन चाहिए तो प्लीज़ आप हमारे साथ में WhatsApp group में जुड़ सकते हो, उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अब ये जो एमकॉम पार्ट वन के जो हंड्रेड मार्क्स के पेपर होने वाले, उसमें से आपका जो पेपर पैटर्न है क्लियरली आपके बुक में ही दिया हुआ है। कैसे ना स्टूडेंट सर्च नहीं करते, अगर आप सारी चीज़ें पता करेंगे तो आपको ईच एंड एवरीथिंग आपके बुक में ही मिल जाता है, ठीक है। तो अगर आप यहाँ देखोगे तो आपको क्लियरली यहाँ पे मेंशन है कि कितने मार्क्स का पेपर होने वाला है और कितने मार्क्स के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है। तो सबसे पहले अगर आप देखोगे यहाँ पे इंटरनल पेपर, अब इंटरनल का एग्ज़ाम कैसे होगा। अब जो रेगुलर होते हैं ना, जो कॉलेज में एडमिशन लिए होते हैं, उनका इंटरनल एग्ज़ाम उनके कॉलेज में होता है फोर्टी मार्क्स का। अब फोर्टी मार्क्स में से क्या रहता है, टेन मार्क्स का होता है उनका मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस और टेन मार्क्स का होगा ऑब्जेक्टिव, मतलब फिलिंग the blanks हो गए, आंसर इन वन सेंटेंस होते हैं। और टेन मार्क्स के दो क्वेश्चन आते हैं, that is the subjective questions होते हैं, मतलब ब्रीफ क्वेश्चंस हो गए ट्वेंटी मार्क्स के। अब ये आइडल स्टूडेंट्स के इंटरनल के एग्जाम कब होंगे और एक्सटर्नल के एग्जाम कब होंगे, क्या ये दोनों पेपर साथ में होंगे, क्या कुछ पेपर जो इंटरनल का एग्जाम है ऑनलाइन होगा होगा, ऐसा अभी तक कुछ भी ऑफिशियल सर्कुलर नहीं आया। तो मैं भी अगर आपको कुछ कमिटमेंट देता हूँ तो शायद से वो रॉन्ग हो जाएगा। जब तक अभी तक ऑफिशियली कुछ रिलीज नहीं होगा मैं आपको कुछ गलत इन्फॉर्मेशन नहीं दे सकता हूँ। अब अकॉर्डिंग टू the regular ये एग्ज़ाम तो इंटरनल का कॉलेज में होता था और जो इसके बाद में जो सिक्सटी मार्क्स का पेपर है वो सेंटर लगता था। अब आइडल के लिए कैसा क्या सिचुएशन होगा, इसका अपडेट जैसे कुछ मिलता है एमकॉम स्टूडेंट्स के लिए ज़रूर मैं आप लोगों के लिए लेके आऊँगा। और जो तुम्हारा सिक्सटी मार्क्स का पेपर होगा उसका ड्यूरेशन होगा टू our अब 15 मार्क्स से दो क्वेश्चन हो गए ब्रीफ, अगेन दो क्वेश्चन हो गए इस तरह से, और लास्ट में 15 मार्क्स का होगा आपका ऑब्जेक्टिव, और ये इंपॉर्टेंट चैप्टर्स के ऊपर ही बेस होते हैं, ठीक है। और इसकी कंडीशन देखो क्या होती है एमकॉम या एमए में, जो इंटरनल पेपर होगा और जो एक्सटर्नल होगा उसमें भी कंडीशन है, आपको दोनों में सेपरेट अलग-अलग पास होना होगा। फॉर एग्जांपल यहाँ देखो पासिंग क्राइटेरिया जरा ध्यान दीजिए, जो 40 मार्क्स का इंटरनल पेपर होगा आपका कैसे होगा अभी तक अपडेट नहीं है, 40 में से आपको 16 लेके आना है, क्लियर हुआ। और जो आपका पेपर होगा 60 मार्क्स का उसमें आपको 24 लेके आना है, मतलब दोनों में सेपरेटली आपको पास होना है। एक सब्जेक्ट के दो पेपर, इंटरनल होगा पहला पेपर होगा इंटरनल, कौन सा होगा पहला पेपर होगा इंटरनल होगा, कौन सा होगा देखो एकदम क्लियरली मेंशन है यहाँ पे। 30 मार्क्स, जो 40 मार्क्स का पेपर होगा उसमें आपको लेके आना है 16, और जो 60 मार्क्स का पेपर होगा उसमें लेके आना आपको 24, मतलब दोनों में सेपरेटली पास होना पड़ेगा आपको। क्या होना पड़ेगा, दोनों में सेपरेट पास होना पड़ेगा, तब जाके आप क्या होगे, एक सेमेस्टर क्लियर होगा। तो अभी तक इसका कुछ अपडेट आया नहीं है, जैसे ही अगर कुछ अपडेट आता है एमकॉम का लेके, एमकॉम पार्ट 1 को लेके, एमकॉम पार्ट 2 को लेके, हम आपको ज़रूर पहुंचाएंगे। एमए को लेके, प्रोजेक्ट वर्क को लेके, जो भी कुछ अपडेट आएगा लेके आएंगे हम ज़रूर से ज़रूर। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करो। चैनल को सब्सक्राइब करने का बेनिफिट ये है कि आपको डायरेक्टली नोटिफिकेशन मिलेगा, और वीडियो को पूरा देखो, जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ में शेयर करो। अगर आपको ग्रुप में ऐड होना तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करो, जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ में शेयर करो। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching my video. Bye bye.